जब उन्से इस वक्त की बड़ी खबर करू करते हैं और बड़ी खबर सुरक्षा से जुड़े हुई इस वक्त की बड़ी खबर ब्यापारी से लूटा 71 लाख उर्पए से भरा बैज मांसुरुवार थाना इलाते की घट्ना स्कोर्पियो सवार बदमाशों ने वारदात को इंजाम दिया है सूचना पर जयापुर शेहर में करवाई गई ए शुरेनी की नाकबन इस वक्त की बड़ी खबर अलंगी सवाल ने समके बीच में ये भी है कि व्यापारी 71 लाख उर्पए का कैशने लेकर कहां चाले लेकिन व्यापारी से 71 लाख उर्पए की लूट हुई है 71 लाख उर्पए से भरा बैज जिसको लूट लिया गया है और साहिरत जिनों ने लूटा होगा उनको बखुवी जानकारी होगी तभी इस वार्दात को अंजाम दिया गया होगा मांसुरवर थाना इलाके की एखटना है और स्कॉर्पियो सवाग बदमाशों ने वार्दात को अंजाम दिया है ऐसे में पुलिस के लिए पहली चौनोती होगी उस स्कॉर्पियों को तितट करना उसरी चलेंज होगी स्कॉर्पियों के नंबर को हंगालना और उसके बाद आरुपियों तब यह था है लुटेरों तब पहुंच मेरे से होगी सतनारायन जुड़ गये सतनार दो सवाल पहला तो 71 लाख रुपे क्याश लेकर व्यापारी कहां जा रहा था और दूसरा इस वारदात को लेकर पुलिस के पास कोई इंपुट अभी तक पहुंचा या नहीं सब्सक्राइब कोई सेशेटे पे फोटेश सामने आएं सतरन कुछ जानकारी मिल पारी है कि जापूर से इस लूट की वारदात को अंजाम देनी के बाद ये स्कॉर्पियो सवार किधर के तरफ गए हैं पुलिस के बाद में हाला की करेबन साथ मिल्ट के बाद में पुलिस में रेस्पोंस दिया था पुलिस के अच्छी कारवाई रही लेकिन अभी तक वदमास है वह पकड़ में नहीं आपाए हैं वहीं पुलिस की एक्ट्रीम जो पड़िवादी है जो पुलिस के बाद रही है उससे पूसा रही है कि इतना बड़ा अमाउंट वो कहां से लेका है तो कहां को उनको पैसा देना था इस तरफ़ी बाद तक तद्रीक की जा रही है और साथ-साथ पूरे जैपूर शेनी में वहीं जो पूरे जोकर बड़ा जी गई है कोई भी भाद बाहर जाएगा तो किना चलाची के बाहर नहीं जा पाएगा तो माना जा रहा है कि पुलिस जैल भी इखारा सब्स्राद के बाध करते है कि बिचे दर झाल झाल